और अब बात पीएम मोदी के सबसे बड़े मिशन की। उत्तर प्रदेश की जंग जीतने के लिए पीएम मोदी भी जल्दी ही मैदान में दिखाई देंगे। आने वाले दिनों में उनके ताबड़तोड़ दौरे होने वाले हैं। इसकी रूपरेखा लगभग तैयार हो गई है, लेकिन सबसे खास तस्वीर 16 नवंबर को दिखेगी, जब पीएम मोदी एक बार फिर पूर्वांचल के लोगों को खास सौगात देंगे। दरअसल 16 नवंबर को पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन होने वाला है और पीएम मोदी इसके लिए सुल्तानपुर पहुंचेंगे।
नवंबर में मोदी का मेगा चुनावी शो, पूर्वांचल में मिलेगी रफ्तार, पश्चिम में उड़न छू प्लान। 10 दिन 3 दौरे, भाजपा की नवंबर क्रांति। देश के सबसे बड़े प्रदेश का चुनाव है तो भाजपा की तैयारी भी उतनी ही बड़ी है। बहुत जल्द पीएम मोदी चुनाव प्रचार की कमान संभाल लेंगे। आने वाले दिनों में वो यूपी में ताबड़तोड़ दौरे करने वाले हैं और इन दौरों से साफ हो जाएगा कि भाजपा के लिए यूपी जीतना कितना जरूरी है। 16 नवंबर को पीएम मोदी सुल्तानपुर दौरे पर रहेंगे। सुल्तानपुर में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का लोकार्पण करेंगे। 19 नवंबर को रानी लक्ष्मीबाई की जयंती पर झांसी का दौरा करेंगे। इसके बाद 25 नवंबर को जेवर एयरपोर्ट का शिलान्यास करेंगे। सभी दौरों पर सीएम योगी भी पीएम मोदी के साथ मौजूद रहेंगे। यूपी में भाजपा के चुनाव अभियान की शुरुआत तो उसी दिन हो गई थी जब अमित शाह ने 29 अक्टूबर को लखनऊ से मेरा परिवार भाजपा परिवार नाम से सदस्यता अभियान की शुरुआत की थी। अमित शाह ने लखनऊ से यह एहसास दिला दिया था कि यूपी के चुनाव का नतीजा 2024 तक भी असर डालेगा। यही वजह है कि पीएम मोदी भी यूपी की जंग में कूदने के लिए बिल्कुल तैयार हैं।
मैंने कहा था दिल्ली का रास्ता लखनऊ होकर जाता है। मित्रों, दोनों बार भोले शंकर की तरह यूपी की जनता ने हम पर कृपा कर दी और 2/3 बहुमत से भाजपा की सरकार।
भाजपा की तैयारी पूरी है, बस तैयार किए गए रूट प्लान को फॉलो करना है। रविवार को जब दिल्ली में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई तो सीएम योगी भी उस बैठक में शामिल हुए और मीटिंग में उन्होंने राजनीतिक प्रस्ताव रखते हुए सबके बीच कहा कि यूपी में केंद्र और प्रदेश सरकार ने बेहतर काम किया है और भाजपा चुनाव जीतेगी।
आने वाला समय 2022, जैसे 2014 की सफलता मिली है, 2017, 2019, उसी तरह 2022 का भी ऐतिहासिक जीत कार्यकर्ताओं के बदौलत हम करेंगे और उन्हीं के दम पर करेंगे। आदरणीय योगी जी का नेतृत्व, उनकी ईमानदारी, उनका विकास और आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में सोचबूझ में दमदार सरकार के आधार पर हम लोग आगे बढ़ेंगे।
चुनाव तो 5 राज्यों में होने हैं, लेकिन पार्टियों की असली जवाबदेही यूपी से ही तय होगी और यही वजह है कि भाजपा यूपी में विजय गाथा लिखने के लिए अभी से जुट गई है। ABP Ganga के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।